और अब देश भर की बाग की और खबरों के लिए देखे टॉप नाइन अन्यराज प्रताप गड़ में खुद को चंदन यादव बताने वाला ये शक्स मोती सिंग नाम से मश्वूर राजी की कैबिट मंजी राजी दिप्रसाद सिंग का खुलयाम एनकाउंटर करने की धंकी दे रहा है सोशल मीटिया पर ये विडियो वारुद हो रहा है कि शक्स ब्लॉक प्रवोक के पती और गैंक सर सभाजीत यादव को अपना मामा बताता है यूपी गॉंडा में कुए से जहरीली गैस रिसने से पांच लोग की मौत हो गई दरसल कुए में गिरे बचले को निकालने के लिए पांचो यूप कुए में उतरे थे उसी दोरान कुए में जहरीली गैस का रिसाव हो गया और पांचो यूप उसकी चपेट में आ गए सूचना पाकर पहुची टीम ने रस्क्यू कर सभी को बाहर निकाला लेकिन जिला अस्पताले में पांचो को मृत गोशित कर दिया गया गिटनोईडा के दादरी में तीन नकापूश मतमाशों ने एक यूवक पर चाकूँ से हमला कर मौत के खाट उतार दिया बताया जा रहा है कि बदमाशों ने यूवक को दोड़ा दोड़ा कर हमला किया राहगीरों ने यूवक को अस्पताल पहुचाया लेकिन इलाज के दोरान यूवक की मौत हो गई पुलिस ने यूवक के लाश को पोसमोचम के लिए भेज दिया है पुलिस ने जल सी जल आरोपियों भी गिरफतारी का दावा किया यूवक के सोंभदर में दिन रहला देने वाली वारदात साबने आई है एक यूवक ने अपनी माँ और पत्मी की हत्या कर दोनों के शव को घर में जला दिया आरोपी दोनों के शव को जलाने के बाद खरार हो गया मौके पर भुछी पुलिस ने कमरे का दरवाज़ा तोड़ कर लाश को अपने कबजे में ले लिया बताया जा रहा है कि यूवक ने पत्मी और मा के तलवार से हप्तिया कर शव को जलाया था उतरप्रदेश के बुलन शहर के डियम रवेंद्र कुमार सिंग ने एक दिव्यांग की समस्या ओफिस के बाहर फर्ष पर बैट कर सुनी दिव्यांग की समस्या सुनने के बाद उसके समाधान के लिए डियम ने फौरण निर्देश दिये सोशल मीडिया पर डियम की कुप तारीफ हो रही है कुछ दिन पहले नौईडा के डियम वियल सुहास ने एक फर्यादी की समस्या ओफिस के बाहर जमीन पर बैट कर सुनी थी पंजाब के अमर्शर में हर्शा चीना इलाके में एक परिवार अपने घर और दुकान पर तीन दिन बार लूट और हमले से खौफ में है बेखौफ लुटेरों के सामने पुलिस और प्रशासन ने भी आखे बंद कर ली है पंद्रा दिन पहले तीसरी बार लूट पार्ट के दौरान लुटेरों ने परिवार के सदसे पर जाम लेवा हमला भी बोला सिसी टेवी फोटेज होने के बाद भी पुलिस का रिवाई नहीं कर रही है एक आरूपी को पुलिस ने गिरफ्टार कर लिया